कि नमस्कार साथियों मैं कुमार मंगलम आज आप लोगों के बीच अब भ्रंस साहित्य के प्रमुख कवे हिम चंद्र की कुछ कविताओं की व्याख्या और उनका एक समाने परिचले के प्रस्तुथ हुआ हूँ आप इसे असनातक और असनातक उत्तर हिंदी के दूनों पाठिक्रमों में इनको पढ़ते हैं अब भ्रंस साहित्य जो की हमारे आरंभिक हिंदी का एक बड़ा समरिध्य साहित्य है उस साहित्य के जैन कवी हैं हेम चंद्र जैसा कि आप सभी जानते हैं गुजरात के सुलंकी राजा सिद्धराज जैसिंग और उनके भतीजे कुमारपाल के सासनकाल में उनके समय में सिद्ध जैन कवी जो हैं हेम चंद हुए और उनके दरबार के ये कवी थे जैन कवी थे अपव्रंस साहित्य का एक बड़ा हिस्सा जैन साहित्य का है जैसे अपव्रंस साहित्य जब हम पढ़ते हैं तो एक उसका बड़ा हिस्सा नाथों का सिद्धों का है वैसे ही जैन साहित्य की भी एक लंबी परंपरा वहां है और हिम चंद्र को हिंदी का आधी कवी कहा जात ब्याकरण आचार्य भी थे इनका एक बड़ा ब्रिहद ब्याकरण ग्रंत है हेम चंद्र सब्दा नुशासन और जो की सिध्राज के समय में बनाया गया था और इसमें संस्कृत प्राकृत और अभ्रंस तीनों से संब्मंधित ब्याकरण की बातें दर्ज की गई हैं इसमें बहुत सारे उद्धरण और दोहे अभ्रंस में भी हैं और इन दोहों को देखेंगे तो उस समय की जो एक विशिष्ट प्रवरिती थी पदरचना थी रीती थी वह आपको इन कविताओं में इन पुस्तकों में देखने को मिलेगा और साथ ही साथ इनकी प्राकृत काविकी की पुस्तक है और उसका नाम है कुमारपालचरित तो आज जो मैं कुछ कविताएं हम चंडर की ले करके आया हूं यह हिंदी साहित्ती की इतिहास में भी उल्लखित है और इनकी बहुत सारी जो संकलन जैसे एक संकलन आयर रहुलसा प्रमुख कविताओं की ब्याक्षा के साथ और उसके बारे में एक उसका परिवेस गत परिशे ले करके मैं आपके सम्मुख आऊंगा तो पहली कविता है हेमचंद्र की जो आप लोगों के लिए मैं ले करके आया हूँ वह है भला हुआ जो मारिया बहणी महारा कंत लज्ये जद्तु वयति हो जै भग्गा घर अद्तु यानि की नाईका जो है अपनी सकी से कह रही है कि अ अच्छा हुआ भला हुआ जो मारा गया उसका प्रियतम प्रती प्रेमी पती जो भी कह ले उसके युद्ध में हताहत होने की उसके युद्ध में सहीद होने को ले करके उसकी पत्नी या उसकी प्रेमी का अपने शकी से कह रही है कि अच्छा हुआ कि वह युद्ध में ही मा करा गया हमारा कांत यानि कंटु कंटु अपवरंस में है इसका जो मूल रूप हिंदी में होगा वो कांत आपको पता है कि पत्मियों को कांता करते हैं तो कांता का जो पुल्लिंग वर्जन होगा वह होगा कान्त तो भल्ला हुआ जो मारिया बहडि महाराक अन्तु जो बाहर बहडि यानि बाहर तो अच्छा हुआ जो वह बाहर ही युद्ध में ही मर गया लज्जे जम्तु वयस यहू जई भागा घर अन्तु अगर वह युद्ध से समर में डर करके या ऐसे भाग करके आता तो मैं अपनी सम्वयसकाओं में अपनी सक्यों में अपने समाज में बहुत लज्जीत होती तो आप देखें कि यह कविता अपभण्स साहित्य के समय कि अगर इतिहास के दृष्टिशे देखेंगे तो उस समय छोटे छोटे राजाओं के युद्धों का भी समय है और वहां की यनता युद्ध में भी जा रही थी कवित्य अपने समय का एक अस्थानापन रच्ती है एक आसे इतिहास को दरज करती है जो इतिहास को बहुत सीधे सीधे नहीं भी कहा है नहीं कहा जाता लेकिन आप उसके रास्ते सुत्रू को तलास करके उस समय की इतिहास को भी उसके समनांतर इतिहास को भी समझ सकते हैं तो हेम चंदर लिखते हैं भला हुआ जो मारिया बहड़े महारा कंतु लजे जम तू वैस यहू जई भगगा घरअदु अगर हमारा प्रेमी हमारा पती हमारा कांत अगर युद्ध से डर करके भाग करके लोट करके आ जाता तो हम अपनी समझ वैसकाओं में अपने समाज में अपने लोगों में बहुत लज्जित होते इस से अच्छा हुआ कि वो हमारा गया यानि सहीद हुआ और कम से कम सहीद होने का सहीद की प्रियत्मा होने का पतनी होने का जो गौरवोध है वो इस पविता में दर्ज है आगे एक कविता है जै सोन आवै दूई घर काई अह मुह तज्ज वयरूज खंडई तव सहीए सोप्यू होई नमज्च यानि कि हे दूती यदि वह नहीं आता तो तेरा क्यूं अधो मुखा है हे सखी जो तेरा वचन खंडईत करता है अगर इसका स्लेश में दूसरा अर्ख ने तो जो तेरे मुख पर चुम्मन द्वारा छत करता है वो हमेरा प्रिय नहीं है आप जानते हैं कि हमारे साहित्य में एक प्रिहद प्रसंग है नायक नाईका भीद का और उसमें कई तरह की नाईकाएं होती हैं तो यहां पर प्रेमी और प्रियतम और देखिए अगर इसका एक ब्रिहद अर्थ लगाना चाहेंगे तो इसके तीछे एक सास्त्री यह भी च चलता है कि इसका एक अध्धात्मिक अर्थ होता है। हाला कि अचायर शुक्र जब आधिकाल की वीवेचना करते हैं तो यह वह यह भी कहते हैं कि आजकल आध्धात्मिक रंग के चसमें बेहत सस्ते हो गए यानि कि किसी भी कावे को उसका एक जबरधस्ति का अर्थ कविता कहने का जबकि ये कविताएं जो हैं राज परिवार और राज समाज के इर्द गिर्द की कविताएं हैं अतह इसमें बहुत अध्यात्मित अर्थतलास्मे की कोशिस भी नहीं करनी चाहिए तो जो सो न आवही दूई दूई यानि दूटी जो वह यहां नहीं आया या नहीं चाहता घरू काई अहो मुह तुझ्जू तो काहें तो क्यूं तुम्हारा जो मुह है वह आधा हुआ है यानि उतरा हुआ है इसको समझिए काई कोई अहो मुह अधो मुख अपभरंस व्याकरान के बारे में जिश्निन में चर्चा करूंगा तो आप लोगों के अभी बताऊंगा कि सब्दों ने अपने रूप परिवर्तन कैसे कि प्राकृत में पाली में अपभरंस में हिंदी में संस्कृत में यह सब्द कैसे यात्रा करते हैं और जब अपभरंस का एक अर्थ आप सभी जानते हैं बिगड़ा हुआ होता है इसमें बहुत सारे करते हुए उन सब्दों के नजजीक जाना होगा उस पर बातचीट करनी होगी उसे देखना होगा कि यह सब्द कौन से हैं जैशोड आवहिदूई जो यदि वह घर नहीं आया तो तेरा मुह क्यूं उतरा हुआ है वयाड़ु जखन्डई तव सहिए क्या तुम्हारा वचन खन्डई तो हो गया है या अगर इसको दूसरे अर्थ में लें श्लेस के अर्थ में लें तो जो तेरे मुख़ पर चُμमन द्वारा खत करता है वो प्रेम में एक अधिकार भाव होता है प्रेम की इमांदारी होती है कि प्रिय और प्रियत्म के अलावा वहां किसी तीसरे की जगह नहीं होती कभीर कहते हैं कभीरा यह घर प्रेम का खाला का घर ना है जैसे एक मयान में दो तलवारे नहीं रह सकती वैसे एक प्रेम में कई प्रेम के लिए जगह नहीं हो सकता है यह हमारे कावि में भी है यह जीवन का भी सकते हैं तो यह एक कविता है तीसरी जो कविता है वह यह है जे महुदिन्ना दियहडा दये पवंस तेड तार गणतिये अंगुलियू जजजरियाहु नहेड यानि कि जो दिनिया अवधी में यानि दिये हुए समय में प्रियने प्रवास से जाते हुए दिये थे उन्हें नक्स से गिंते गिंते मेरी उंगलियां जरजर हो गई इसको फिर से समझिये जे महुदिन्ना दियहडा यानि जो प्रियने यहां से जाते हैं समय बियोग देते समय समय दिया था कि मैं इतने समय में वापस आ जाओंगा उसके विरह में उसके इंतजार में अपने नाखूनों पर गिंते गिंते नाखून हिस गए हैं और उंगलियां जरजर हो गई हैं विरह का यह अतिरेक हेमचंद्र के आहां नायका के विरह की इस्थिती को दर्साने के लिए किया गया है और आप इन कविताओं को पढ़ते हिए ख्याल लखिए कि हिंदी साहित्य का आगे का काल जो है वह रिति काल है वह नायकनािका का भेद का काल है तो कैसे यह कविताओं एक साथ कई मनुभाओं को ले करके चलती हैं और अपने आने वाले समय के लिए एक मार्ग एक रास्ता खोलती है एक मार्ग पुसस्त करते हैं इनको विदाओं का कैसे विस्तार होता है जब आप रितिकाल जो आता है हमारे हिंदी साहिति की इतिहास में वह अचानक आई हूँ चीज नहीं है आगे आप जब भक्तिकाल पर बात करेंगे हम लोग तो अचारी राजम शोकी की बात्चीत को सुनेंगे और उसमें इस तरह की भासे हुई है कि क्या भक्ति अचानक आगी तो यह कविताएं अपने बाद की कविताओं की पुर्वज कविताएं हैं हमचंद्र की कविताओं को इस रूप में भी देखा और पढ़ा जाना चाहिए चौथी और अंतिम कविताओं है आज की वह यह है पिय संगमि कव निद्धड़ी पियोह परेखव कें मै बिन्नवी बिन्नास या निद्धन एवनतें यानि प्रिय के संगम में यानि प्रिय के योग में प्रिय के साथ रहते हुए नीद कहां और प्रिय के परोक्ष भी क्यों कर आवे अगर प्रिय है प्रेमी है अगर वो नहीं है तो फिर नीद कैसे आएगी मैं दोनों प्रकार से विनासिता हुई अर्थात गई ना योग नीद ना योग नीद यानि की इस कविता को फिर से सम प्रिय के साथ रहते हुए प्रिय के साथ रहते हुए नीद नहीं क्योंकि प्रिय साथ है और प्रिय अगर प्रिय जो है परक्ष हो दूर हो साथ नहीं तो उसके व्योग में नीद नहीं है प्रिय के साथ रहते हुए भी नीद नहीं है और प्रिय के दूर रहने पर भी नीद नहीं है मैं विन्नवी विन्नास या मैं तो ऐसे ही गई विनास मेरा हो गया क्योंकि मुझे कभी भी चैन नहीं है कभी भी नीद नहीं है कभी भी आराम नहीं है जब प्रिय साथ रहता है त कुछ समय का साथ है तो जब तक का साथ है ज्यादा से ज्यादा ले लिया जाए वह साथ का वह संगत का वह इस्मितियों का असर और जब प्रिय नहीं है तो उसके व्योग में उसके याद में नीद नहीं आती हमारी सिती तो दोनु और से खराब है मैं न इधर की रही न उधर खुसरोबादी प्रेम की खेली पीकेसंग, जीत गए तो पिया मेरे हारी पीकेसंग, अर्थ बिल्कुल भिन्न है, लेकिन जब प्रियसात होता है, तो फिर किसी भी हार या जीत का और प्रियसात नहीं रहता है, तो उसकी स्मितियों में, तो यह प्रेम का जो उद्दात लेकिन इन कविताओं में एक लोग के कता भी है एक इस लोग की जोसित के आचारे हैं और इन कविताओं को पढ़ते समझ्झते हो चंद्र का एक नया और बड़ा पक्ष सामने आता है आप सबने सुना आप सब के प्रति बहुत बहुत धन्यवाद अगली बातचीत में हम ऐसे ही किसी और कभी की करूता की द्याख्या करते हुए उन्टा एक समाने पर चले करके प्रस्तुत होंगे आप सबने सुना धन्यवा चले कर अचसराद जयाई आप जया अआप